कहा था कि नीम करौली वाले बाबा से आइंस्टीन ज़्यादा ज़रूरी है दुनिया के लिए।
बहुत लोगों ने बहुत कुछ कहा। तो
सर मेरा सवाल भी इनसे मिलता जुलता है। आपने जैसा बोला कि मन अंतर्मुखी होता है तो बाहर भी ज़्यादा अच्छे से दिखाई देता है। तो उस तरीके से आ, मतलब ये भी है कि जब आप अंतर्मुखी होते हो तो ईगो डिजॉल्व होता है, तो उससे जो आपके वेरियस इंस्टिंक्ट्स होते हैं, क्लियर किलर इंस्टिंक्ट जो कि एक वर्ल्ड में सब किलर इंस्टिंक्ट भी चाहिए होता है इफेक्टिवनेस के लिए, तो वो वीक होता है। तो बाहर एक तरह से दृष्टि हालांकि क्लियर भी हो रही है, लेकिन उसका इफेक्टिवनेस भी कम हो जाती है, मतलब to exist in this world. तो वर्ल्डली मैटर में जो उनका कहना है कि आइंस्टीन ज़्यादा रेलेवेंट है एज कम्पेयर टू जो कि अंदर अंतर्मुखी होता है।
ये ज्ञान आपको किसने दिया? एक दफ़े कॉलेज में कुछ बच्चों ने मुझसे यही पूछा था, तो मैंने पूछा था कि तलवार लेके पैदा हुए थे क्या, कि तुम गर्भ से बाहर आए और पीछे पीछे एक तलवार भी निकली? अगर किलिंग इतनी ज़रूरी होती तो आपके साथ साथ एक तलवार भी पैदा होनी चाहिए थी। ये ज्ञान, अद्भुत ज्ञान हमें मिलता कहाँ से है कि संसार में जीना है तो कातिल होना ज़रूरी है? ये कहाँ से पाया? किसने सिखाया? किसको गुरु बना लिया है? बाजारू लोगों को, जो अपना सामान बेचने के लिए आपको सिखाते हैं कि चलो महीने के अंत तक इतना लक्ष्य हासिल करना, और इस लक्ष्य हासिल करने को बोलते हैं किलर इंस्टिंक्ट, कि प्रतिस्पर्धा में आगे निकलना ताकि अपनी तिजोरियां, जेबें और तोंद भर सको, और इसको बोलते हैं किलर इंस्टिंक्ट। ये सिखाया किसने? जिन बातों को माने ही बैठे हो, कभी ये भी तो सवाल कर लिया करो कि वो बातें मन में आ कहां से गईं? कोई मिला नहीं ना बताने वाला जो कहे कि तुम्हारा स्वभाव हत्या करना नहीं, प्रेम है।
लव इंस्टिंक्ट की कभी किसी ने बात ही नहीं करी ना। दुनिया वाले आके तुम्हारे कान में खून खराबे का मंत्र फूंकते रहे और तुमने उसी को आत्मसात कर लिया कि नहीं, मारपीट नहीं करेंगे, किसी की टांग नहीं तोड़ेंगे, किसी को पीछे नहीं छोड़ेंगे, तो जिएंगे कैसे? और ये तुमने कभी तहकीकात भी नहीं करी कि क्या जिया नहीं जा सकता इस सब के साथ, और क्या जी रहा हूं मैं इस सब के साथ। लोगों के प्रति वैमनस्य रख के, ईर्ष्या रख के, संसार को दुश्मन जान के, पेड़ों की, नदियों की, पहाड़ों की, पक्षियों की हत्याएं करके जी रहा हूं क्या मैं वास्तव में? ये सवाल ही कभी नहीं उठाया ना। ऐसा नहीं है कि ये सवाल तुम में कभी आता नहीं है। बस बात इतनी सी है कि ये सवाल पूछोगे तो तुम्हारी सुख सुविधाओं पर आघात होगा, और सुविधाओं का ऐसा लालच है कि तुम किलर बनने को तैयार हो, पर एक ईमानदार सवाल पूछने को तैयार नहीं हो। आपकी ओर देख रहा हूं तो सरल सौम्य चेहरा है, मुझे कहीं से कोई हत्यारा दिखाई नहीं दे रहा। आप अपने आप को यदि मजबूर करोगे हिंसा के लिए, द्वेष के लिए, तो बस दुख पाओगे। बात को ध्यान से समझ लीजिए। हिंसा स्वभाव विरुद्ध है, इसीलिए दुख देगी ही देगी। प्रतिस्पर्धा एकत्व के नियम के विरुद्ध है, इसीलिए क्लेश देगी ही देगी। कोई अपवाद नहीं हो सकता इसमें।
तुम जो हो उसके खिलाफ जाओगे तो चिर जाओगे, बट जाओगे, दुख पाओगे। कुछ मूर्ख और चालाक लोगों के निहित स्वार्थ हैं तुम्हें यह शिक्षा दे देने में कि जब तक जगत से बैर नहीं रखोगे और होड़ नहीं रखोगे तब तक सुखी नहीं रह पाओगे। जो तुम्हें यह ज्ञान दे रहे हैं उनका अपना जीवन कैसा है? वहां कौन सी स्फूर्ति और किस आनंद की झलक पाते हो तुम? जिन लोगों के नाम ले रहे हो कि उन्होंने ऐसा कहा और उन्होंने वैसा कहा, मैंने तुमसे कहा कि बहुत लोगों ने बहुत कुछ कहा, पर जिन और लोगों ने बहुत कुछ कहा उनके तुम्हें नाम भी नहीं पता। तो पहला प्रश्न तो मैं तुमसे पूछना चाहता हूं कि तुम्हें इन्हीं महानुभाव का नाम क्यों पता है? यहां आपके सर के ऊपर कुछ छोटे मोटे लोगों के चित्र हैं, इन्होंने भी बहुत कुछ कहा, इन्होंने क्या कहा वो पता है क्या? इन्होंने क्या कहा वो नहीं पता है, उन्होंने क्या कहा वो खूब पता है। तो ये चुनाव किसने किया कि मुझे किसकी सुननी है? ये चुनाव किसने किया है? कहा इन्होंने भी और कहा उन्होंने भी, पर तुम उनको उद्धृत कर रहे हो, तुम उनकी बात आज यहां इस कक्ष में करना चाहते हो, तुम इनकी बात नहीं करना चाहते। मैं तुमसे पूछ रहा हूं, ये चुनाव कौन कर रहा है कि मैं कबीर की बात नहीं करूंगा, कि मैं बुद्ध की बात नहीं करूंगा, कि जीसस की नहीं करूंगा, कि रमण की नहीं करूंगा, मैं स्टीव जॉब्स की बात करूंगा? ये चुनाव कौन कर रहा है?
दोनों चीज़ें कोरिलेट है।
ये चुनाव कौन कर रहा है? ये चुनाव करने वाले तुम हो, और तुम देख भी नहीं कर पा रहे कि ये चुनाव करना भी तुम्हें उन्होंने ही सिखाया है। ये भी तुम्हें उन्होंने ही सिखा दिया कि वो इनसे श्रेष्ठ हैं।
और हालत यहाँ तक आ गई है कि वो जहाँ पर है, वहाँ तुम इनकी चर्चा ना कर पाओगे। पर जहाँ इनकी चर्चा होनी है, वहाँ तुमने उनका नाम उठा दिया। नाम इसलिए उठा दिया क्योंकि उन्होंने तुम्हारे जेहन पे पूरी तरह से कब्जा कर लिया है। वो तुम्हारे मन पे छा चुके हैं। तुम उपभोक्तावाद के पूरी तरह से शिकार हो चुके हो। उन्हें अपनी चीजें बेचनी है और बेचनी है तो खरीदार कौन है? तुम ही तो हो। बहुत जरूरी है कि तुम्हारे मन को गिरफ्त में लिया जाए। तुम्हारे मन को गिरफ्त में लेंगे नहीं तो उनका उत्पाद बिकेगा कैसे? उन्होंने ले लिया तुम्हें गिरफ्त में और तुम्हारे मन में वही वही घूम रहे हैं। नहीं तो वो कौन है? दुनिया में आज आठ नौ अरब लोग हैं और अरबों अन्य हैं जो आके जा चुके हैं। मैं तुमसे पूछ रहा हूं, तुम्हें उनकी बातें क्यों ना याद आईं? तुम्हें किसी की भी बात याद आ सकती थी, तुम्हें इसी खास व्यक्ति की बात क्यों याद आई? क्योंकि उसी व्यक्ति ने अपने दुष्प्रचार के द्वारा तुम्हारे मन में यह बात भर दी है कि वही आवश्यक है, वही जरूरी है, वही महत्वपूर्ण है। और तुम ये समझ भी नहीं पाते जब तुम उसके दुष्प्रचार को सोख रहे होते हो। हम्म? मैं आग्रह करता हूं अपने आप से ईमानदारी से पूछिएगा कि ये सारी बातें जो मैं कहता रहता हूं, ये मैंने कहां से जान ली? जानी भी है क्या? ये ज्ञान क्या मेरा अपना है? क्या ये वास्तव में अंतःस्फूर्त ज्ञान है? स्वयं पता चला है मुझे या बाहर से डाल दिया गया है मेरे मन में? और यदि बाहर से डाल दिया गया है तो जिन्होंने डाला है वो तुम्हारे हितैषी तो नहीं हो सकते। वो अपने ही हितैषी नहीं है, तुम्हारे क्या होंगे? यूँ ही जल्दी से किसी को आदर्श मत बना लो। तुम इतने सस्ते नहीं कि कोई भी तुम्हारे लिए आदर्श बन जाए। इतने बौने नहीं तुम कि कोई भी तुम्हारे लिए आसमान बन जाए।
हम्म? और जो आसमान होने का दावा करते हैं, अक्सर वो तुमसे ज़्यादा बौने होते हैं। थोड़ा थम के, रुक के, परख तो लिया करो। सिर्फ़ इसलिए कि दुनिया उनकी जय जयकार कर रही है, तुम भी भीड़ में शामिल हो लिए। यदि वो कह रहे हैं, और कहने वाला कौन है मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। बात किसी ने भी कही हो, बात की पहचान ज़रूरी है। यदि कोई कह रहा है कि संतों से ज़्यादा आइंस्टीन आवश्यक है तो मैं कहूँगा संत भी बढ़िया और आइंस्टीन भी बढ़िया। आइंस्टीन की पूरी दृष्टि जगत की ओर है, संसार की ओर है, विश्व की ओर है, वो ब्रह्मांड को समझना चाहते हैं। बहुत बढ़िया। समझना तो चाहते हैं ना, ईमानदारी से समझना चाहते हैं, ब्रह्मांड के तथ्यों को अनावृत करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि क्या होगा यदि किसी सर्किट पे फोटोन आके गिरे, जानना चाहते हैं क्या होगा यदि किसी पदार्थ की गति प्रकाश के तुल्य हो जाए। जानना चाहते हैं ना, धोखा तो नहीं देना चाहते, वासनाएँ तो नहीं जागृत करना चाहते, समझना चाहते हैं, ज्ञान चाहते हैं। जो ज्ञान आइंस्टीन बाहर की दुनिया में चाहते हैं, वही ज्ञान संत आंतरिक जगत में चाहता है। दोनों एक हैं। आध्यात्मिकता की परिभाषा ही यही है कि विज्ञान ही है आध्यात्म, बस विज्ञान मात्र बाहर देखता है, आध्यात्म बाहर और भीतर दोनों देखता है। वो संसार को भी जानना चाहता है, मन को भी जानना चाहता है, पर दोनों में साम्य यह है कि दोनों जानना चाहते हैं, झूठ नहीं बोलना चाहते, फरेब नहीं करना चाहते। जानने के लिए तो कामना से मुक्ति चाहिए, क्योंकि कामनाग्रस्त मन कभी जान नहीं पाएगा।
पर जिस व्यक्ति की आप बात कर रहे हैं, जो एक छोर पर संत को रख रहा है और दूसरे छोर पर वैज्ञानिक को, वो व्यक्ति मात्र एक व्यापारी है। उसका जानने से नहीं, बेचने से अभिप्राय है। ये तो खूब करा आपने कि व्यापारी तराजू लेकर के संत को और वैज्ञानिक को तोल रहा है और कह रहा है, देखो कौन सा पलड़ा भारी है। कोई भी पलड़ा भारी हो, तुम कौन होते हो तोलने वाले? और तुम तोल पाओगे क्या? न तुम संत हो, न तुम वैज्ञानिक हो, तुम कौन हो? वैज्ञानिक में भी सच्चाई है, वो संसार को जानना चाहता है। संत में भी सच्चाई है, वो संसार को, सत्य को, दोनों को जानना चाहता है। तुम क्या जानना चाहते हो? तुम तो बल्कि उनको पसंद ही नहीं करोगे जो जानना चाहते हैं, क्योंकि यदि दुनिया में बहुत लोग हो गए जो जानते हैं तो तुम्हारे उत्पाद बिकेंगे नहीं। तुम्हारी दुकान चलती रहे इसके लिए जरूरी है कि दुनिया मूढ़ों से भरी रहे, अनजान लोगों से भरी रहे। और दुनिया जितना ज्यादा मूर्खों से भरती जाएगी उतना ज्यादा तुम्हारे उत्पाद बिकते जाएंगे। तुम वास्तव में क्या बोध के समर्थक हो? तुम हो ही नहीं सकते, तुम्हें दुकान चलानी है। कोई वैज्ञानिक के सामने समर्पित हो, बहुत सुंदर बात है। कोई संत के सामने झुके, इससे ऊंची घटना हो नहीं सकती। पर तुम बाजार के दुकानदार को आध्यात्मिक गुरु समझ बैठो, इससे बड़ी भूल नहीं है। हां, तुम्हें यह जानना हो कि कोई उत्पाद बेचना कैसे है तो पढ़ लो उनकी किताबें, उसमें कोई हानि नहीं। ठीक, नए नए आकर्षक उत्पाद तैयार कैसे किए जाते हैं, तुम्हें यह जानना हो तो पढ़ लो उनकी किताबें, कोई हानि नहीं है। यह ज्ञान तो वही दे पाएंगे, यह ज्ञान तुम्हें आइंस्टीन नहीं दे पाएंगे, अष्टावक्र भी नहीं दे पाएंगे।
मार्केटिंग और सुंदर कैसे की जाए, तकनीक को उपभोक्ताओं तक कैसे पहुंचाया जाए, ये सब जानना हो तो आइंस्टीन या अष्टावक्र तुम्हारे किस काम के? तो पढ़ लो फिर उन्हीं महाशय की किताबें। पर जिन्हें आत्मज्ञान चाहिए वो देखें ध्यान से कि किसकी बात कर रहे हैं और किसको उद्धृत कर रहे हैं। हम्म?